हेलो फ्रेंट्स, कैसे हैं आप सब दोस्तों मैंने आप सब से ब्रोमिस किया था कि मैं आपको इस नंबर कोर्स के बाद मैं आपको सिंबल का कोर्स देने वाला हूँ ठीक है? अब बारी है सिंबल के कोर्स की काफी लोग करते कहा है वो typing तो बहुत अच्छी जानते हैं उनको A से Z तक भी typing आती होती है number भी वो थोड़े बहुत कर लेते हैं लेकिन symbols में उनकी जो command है वो बिल्कुल भी नहीं होती है क्यों? क्योंकि वो इसकी practice करते ही नहीं है ठीक है? मुस्ली लोग करते कहां वो लो A से Z तक तो उनकी command अच्छी होती है इन तीन lines में वो बहुत अच्छी typing कर लेते हैं लेकिन जब बात आती है numbers की या ये symbols की तब उनकी जो speed और accuracy है वो बहुत ही कम निकलती है तो numbers का course मैं आपको already दे चुका हूँ अब बारी है इन numbers की ओपर ये दो symbols बने हुए है इन्हें हम कैसे बनाएंगे और कौन सी उंगली से बनाएंगे ये हम इस course में जानेंगे ठीक है आप यहाँ पर देख पाते हो कि यहाँ पर semicolon है लेकिन उसके ओपर colon भी है ये सब symbols आप कैसे टाइप करोगे speedly ये आपको इस course में बताने वाला तो direct शुरू करते हैं आपका हाथ में आपके 0 position पर रखा रहेगा A, S, D, F, 2 चोन के दर से semicolon से semicolon L, K, J और अंगूठा स्पेस बार पर अब आपको आज करना क्या है आप देख पड़ा है जो उंगली मेरी अभी इस semicolon पर रखी हुई है ये वाली उंगली आज हम केवल इन दोनों keys का यूज़ करने वाले हैं कौन से keys ये दोनों keys ठीक है इसको मैं जो पूरा symbol course है इसको मैं 10 days में cover करूँगा हर दिन आपको नए keys और उन keys से बनता क्या है मैं आपको बताऊंगा तो आज देख लिटे हैं कि आज की exercise में आपको करना क्या है आपको ये और ये वाली दुकी है इसको आज cover करना है पहले आप ये वाली key प्रेस करोगे simple press तो क्या बनेगा semi colon बनेगा simple press किया तो क्या बना semi colon बना फिर इसी की को आप shift के साथ जब प्रेस करोगे तो क्या बनेगा colon बनेगा जो sign उपर बना हुआ है ठीक है जो नीचे वाला है ये बिना shift के बनता है तो उपर वाला है वो shift के साथ में बनता है तो बिना Shift के प्रसकिया सिमी कॉलन Shift के साथ में प्रसकिया तो दीक है? पिना Shift के प्रसकिया तो बना single inverted comma या apostrophe Shift के साथ प्रसकिया तो double inverted comma ञें? तो सिमी कॉलन ये करना है दोस्तों आज़ा आपको 3 से 4 घंटा सिमी कॉलन कॉलन single inverted comma double inverted comma ठीक है semicolon shift के साथ में colon single inverted comma double inverted comma आपको यह करते रहना है 3 से 4 घंटे day 1 में आप अब यह कर लोगे तो next day में मैं आपको यह वाली जो 3 keys हैं इनका use कैसे करते हैं यह मैं आपको बता मता हूँ ठीक है उपर आपको देखर रहो कि आपको आप क्या करना है कोई doubt है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर directly message कर सकते हो और अपना question हो सकते हो ठीक है thank you